हेलो फ्रेंड्स दोस्तों आपने एकसर देखा होगा कि कई बार बहुत से लोग HIV AIDS को लेकर काफी ज्यादा अवेर रहने की कोशिश करते हैं और इससे बचने के बारे में भी सोचते हैं चलिया जानते हैं कुछ ऐसे आसान से तरीकी जो आपको AIDS जैसी बड़ी बिमारी से भी बचा सकते हैं दोस्तों AIDS से बचने के लिए आपको बहुत महंगी महंगी चीजों पर इन्वेस्टमेंट करने की या फिर बहुत सारे डॉक्टर के साथ बैट कर डिसकशन करने की जरुरत नहीं है यह आपके खुद की ही समझदारी है सबसे ज़्यादा जरूरी यह है कि अगर आप अपने पार्टनर के साथ वफादार हैं आप हर दिन अपने पार्टनर को चेंज नहीं करते हैं क्योंकि कई बार ऐसा करने की वज़े से भी हमें AIDS हो जाता है ऐसा इसलिए हो सकता है यह भी हो सकता है कि कई बार हमारे शरीर में AIDS के वाइरस नहीं होते हैं लेकिन अगर हम बार बार अपने पार्टनर को चेंज कर देते हैं तो उसकी वज़े से किसी भी पार्टनर की वज़े से हमें AIDS के वाइरस मिल सकते हैं इसलिए हमेशे अपने पार्टनर के साथ वफादार रहे और precautions का ध्यान जरूर रखे सुयों का प्रयोग करने की बजाए, कॉंडम का प्रयोग करना ज्यादा बहतर है फिर चाहे आप लड़की है या फिर लड़का है अगर आप कॉंडम का प्रयोग सही तरीके से करते हैं तो यह आपको AIDS से बचाने के लिए काफी अच्छा उपाय है इसी के साथ साथ अगर आप AIDS से बचना चाहते हैं तो सुरक्षित सेक्स पर ध्यान दीजे अपने पार्टन की फिलिंग को समझे अगर आपके शरीर के अंदर HIV याने की AIDS के वाइरस घुस चुके हैं तो आप अगर मा बनने वाली हैं या फिर बन चुके हैं तो आपने बच्चों को स्तनपान ना कराएं ऐसा करवाने से बच्चे में भी AIDS के लक्षन फैर जाते हैं इसलिए दोस्तों यह चोटी चोटी जीजों पर अगर आप ध्यान देते हैं तो आप अपने आपको एट से बचा सकते हैं मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए